Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम देखें ये सिंपल सीधी सी पट्टी बनाने वाले हैं। ये हमारी नीचे की घेर है, इसमें हमने डोरी डाल दिया, बस खींच देंगे तो ये रेडी हो जाएगी। ये है हमारी चोली और ये कैप है, दोनों हम एक साथ ज्वाइंट करेंगे और एक डोरी डाल देंगे तो ये भी कंप्लीट हो जाएगी। ये रहा इसका सभी साइज के लिए measurement chart, आप किसी भी साइज में इसे बना सकते हैं। तो चलिए मैं चोली से लेती हूँ, फिर मैं आपको इसे पहना के दिखाऊंगी, फिर हम देखेंगे कि इसे कैसे बनाना है। अब देखिए गाइस, यहाँ पे चोली रेडी है। सबसे पहले चोली पहनाती हूँ क्योंकि घेर में तो हमें कुछ करना ही नहीं था। अब आप फिटिंग देखिएगा अभी कितनी अच्छी आएगी, बहुत खूबसूरत फिटिंग आती है और उतनी ही सुंदर ये हमारी ड्रेस भी लगती है। एकदम इजीली आप इसे बना सकते हैं, अगर आप बिगनर भी हैं तो भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ये देखिए हम इस तरह से यहाँ पे पीछे की साइड बांध देंगे, बस ये हो गया। आपने देखा इसे बनाना कितना ईजी था, सिंपल सीधी पट्टी की हेल्प से मैंने आपको इसे बना के बताया। आप पीछे से भी देखें बहुत अच्छे से फिट है। अभी हम घेर बांधेंगे तो जो हमारी कमर खुली हुई है वो भी हमारी सेट हो जाएगी। अब घेर को लिया और इसे हमने यहाँ पे इस तरह से खींच दिया। ये देखें यहाँ ये हमारी फ्रिल आ गई है। बस अब हम इसे पहना देंगे कान्हा जी को। ये इस तरह से करके बांध देना है। बहुत इजी है, एकदम आसानी से आप इसे बना सकते हैं और बहुत ही सुंदर लगती है ड्रेस। तो ईजिली बनाइए और पहनाइए। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहाँ पे भी फॉलो करिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है amritifashionvilla 50, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा। ये देखिए पूरी पीछे तक कवर है, ऐसा नहीं है कि कहीं से भी खुली है। थोड़ा सा कैमरे का एंगल चेंज करके दिखा। आप देखिए हमारी ड्रेस कितनी सुंदर लग रही है, एकदम सिंपल और आसान तरीके से आ गई है कान्हा को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो और देख लेते हैं हमने इसे कैसे बनाया है। किसी भी साइज में आप इसे बना सकते हैं measurement chart की हेल्प से। ये देखिए मैंने यहाँ पे दो कलर में ऊन लिया है और साथ में 9 नंबर की सलाई ली हुई है। ये जो ऊन आप देख रहे हैं ये बहुत पतला आता है, मैं इसे डबल करके यूज़ करती हूँ तो ये हमारे नॉर्मल ऊन के जितना मोटा हो जाता है। ये कढ़ाई करने के लिए आता है। ये देखिए ये डबल किया तो हमारे नॉर्मल ऊन के जितना मोटा हो जाता है। हमें ऊन को क्या करना है, ये देखिए ये एक राउंड लपेट लिया, टोटल 4 राउंड लपेटना है। ये देखिए ये हमारा दूसरा राउंड, टोटल 4 हम हमारी लेयर्स हो गई हैं। ये देखिए ये एक लेयर, ये दो, ये तीन और ये चार, टोटल 4 हमारी हो गई हैं लेयर्स। 4 लेयर के बाद हम यहाँ पे एक नॉट लगा देंगे। ये थोड़ा सा अलग है हमारा फंदा डालने का तरीका। ये देखिए ये इस तरह से करके हमने यहाँ पे नॉट लगा दी है। अब हम यहाँ पे अपना फंदा डालना शुरू करेंगे। उसके पहले ये जो एक्स्ट्रा ऊन है, ये देखिए मेन ऊन को छोड़ के जो एक्स्ट्रा था हमारा, ये जो मेन है ये गोले वाला है, बाकी मैंने कट कर दिया।
अब हमें यहाँ पे फंदा कैसे डालना है थोड़ा सा अलग है, बताती हूँ कैसे। ये देखिए हमने जहाँ पे नॉट डाली है वहाँ पे इस तरह से सिलाई को रखेंगे। ये देखिए नॉट के बगल में रखा सिलाई को। अब इधर से ऊन को पकड़ना है, कैसे पकड़ना है, ये देखिए ये इस तरह से उंगली लगाया, लंबा कर दिया। ये हमारी जो इंडेक्स फिंगर है ये वाली उंगली, इसे हमने ऐसे लंबा किया, बीच वाली उंगली से यहाँ से उनको इस तरह से खींचेंगे और यही इन दोनों के बीच में जो आ रहा है इसे ही हमें अपनी सिलाई में पहना देना है। ये देखिए हमने पहना दिया। पहना देने के बाद यहाँ पे हम इधर से डालेंगे और ये जो हमने पहनाया हुआ है इसे यहाँ से निकाल देना है। ये हमारा फंदा जो है वो पड़ गया। अब पहला ही फंदा डालने में थोड़ी सी वो है कि हमें अपनी नॉट जो है इसके अंदर ही रखनी है, ये नहीं कि नॉट हमारी इधर उधर हो जाए। ये देखिए पहला फंदा पड़ गया। अब दूसरा जैसे हम नॉर्मल डालते हैं उस तरह से डालेंगे। ये हमने डाल दिया। तीसरा फंदा फिर हम वैसे ही डालेंगे। ये देखिए इसे पकड़ लीजिए इस तरह से और ये हमारी जो इंडेक्स फिंगर है, सॉरी इंडेक्स नहीं, बीच वाली जो उंगली है हमारी, उसे हमें इस तरह से करके ऐसे लगाना है और यहाँ पे हमने अपना फंदा डाल दिया। फिर अगले फंदे को हम नॉर्मल डालेंगे, ये इस तरह से, ये देखिए नॉर्मल डाल दिया और फिर नेक्स्ट फंदा हम इसी तरह से डालेंगे, ये ऐसे करके। I hope आप लोग बहुत अच्छे से समझ गए होंगे। तो चलिए मैं यहाँ पे अपने सारे फंदे डाल देती हूँ, फिर आगे आपको बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे फंदे को डाल दिया है। टोटल 26 फंदे मैंने डाले हैं। अब हमें क्या करना है, अपने पतले वाले ऊन से, जो हमारा गोले वाला ऊन है, इससे बुनाई स्टार्ट करनी है। ये देखिए हम पहली सिलाई, यही हमारी सीधी साइड है, हम नॉर्मल उल्टा उल्टा बुनेंगे। ये देखिए ये इस तरह से हमें बुन देना है। थोड़ा सा अलग है तरीका फंदे डालने का, आप चाहें तो नॉर्मल तरीकों से भी डाल सकते हैं। जैसे हम नॉर्मल फंदा डालते हैं वैसे भी डाल देने हैं, डाल सकते हैं। इसे डालने से थोड़ा सा देखिए ये मोटे मोटे से गांठ जैसा आ जाता है। तो चलिए मैं ये पूरी सिलाई उल्टी उल्टी बुनती हूँ, फिर अगली सिलाई मैं आपको बताऊंगी कि क्या करना है। अब देखिए हमने यहाँ पे एक सिलाई उल्टी उल्टी बुन दी है। आप अपने फंदों को इस तरह से भी गिन सकते हैं। हमें आधा करना है 26 का, तो 26 का आधा होता है 13। आप देखिए दो फंदे को एक मान के भी गिन सकते हैं तो भी आपको आधा पता चल जाएगा। देखिए ये 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13, मीन्स हमारा 13 हो गया आधा। अब हमें यहाँ पे अपना दूसरा कलर लगाना है और हमारा पैटर्न भी स्टार्ट हो जाएगा। मैं आपको बताती हूँ कि कैसे हमें बुनना है। बीच में अब हमें इसे घटाना है। तो देखिए ये इस तरह से हम लगाएंगे अपना ऊन ग्रीन वाला। जब ऊन लगाते हैं तो इसका छोटा और बड़ा दोनों हिस्सा हम पकड़ के बुनते हैं। देखिए दो फंदा बुना, तीन फंदा बुना, चार फंदा बुना, ये देखें ये हमारा पांचवा फंदा बुना। यहाँ पे इसका ये जो छोटा वाला ऊन है हम इसी में ऐसे दबाते चल चलेंगे। ये हमने अपना छठा फंदा बुना, ये सातवां फंदा, ये आठ फंदा, ये नौ फंदा, ये दस फंदा, ये ग्यारह फंदा। अब देखिए दो और बुनेंगे तो हम बीच में आ जाएंगे, मीन्स तेरह हो जाएगा हमारा। तो हमें क्या करना है, यही दो फंदा एक साथ बुन देना है सेंटर वाला। ये देखिए हमने एक साथ बुन दिया, बारहवां और तेरहवां फंदा हमने एक साथ बुन दिया और चौदह और पंद्रह फंदा हमने एक साथ बुन दिया। ये देखिए, और फिर हम इसे नॉर्मल उल्टा उल्टा बुनते चले जाएंगे। जितने फंदे बचे हैं इधर इधर भी हमें घटाने के बाद अपने ग्यारह फंदे मिलेंगे। मीन्स किनारे किनारे हमने ग्यारह ग्यारह फंदा बुना और फिर बीच में जो चार फंदे थे उन्हें हमने साथ साथ बुन दिया। पूरा मैंने आपको डिटेल में इसीलिए दिखा दिया है। अब देखिए हमें यहाँ पे क्या करना है, ये सिलाई हम पूरी उल्टी उल्टी बुन देंगे। चलिए बुनती हूँ, फिर अगली सिलाई में बताऊंगी क्या करना है। अब देखिए फिर हम उल्टी साइड आ गए हैं, फिर हमारे यहाँ पे फंदा घटेगा। पिछली बार हमारा दो फंदा घट गया था, छब्बीस से चौबीस हो गया है। अब चौबीस में से फिर दो घटेगा। कैसे घटेगा, चौबीस का आधा होता है बारह, मीन्स हमें यहाँ पे अपने दस फंदे बुनने हैं, ग्यारहवां बारहवां फंदा एक साथ, फिर हम अपना तेरहवां चौदहवां फंदा एक साथ बुनेंगे और फिर हमें दस फंदे मिल जाएंगे। चलिए बुन के पूरा दिखा देती हूँ आपको। ये देखिए, ये हम अब ऑरेंज कलर से बुनेंगे, दोनों कलर से हमें दो दो सिलाइयाँ बुननी है। तो ये हमने पहला फंदा बुन दिया उल्टा, दूसरा, तीसरा, चौथा, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। अब ग्यारहवां और बारहवां फंदा हम एक साथ बुन देंगे। फिर देखिए तेरहवां और चौदहवां फंदा हमने एक साथ बुन दिया और यहाँ पे हम बचेंगे दस फंदे। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। दस फंदे हमारे बचे हैं। अब यहाँ पे हमारी सीधी साइड है तो इधर तो हमें इसे उल्टा उल्टा बुनना ही, एक बार गिन के दिखा देती हूँ फंदों को। आप देखें दो, दो चार, दो छः, दो आठ, दो दस, दो बारह, दो चौदह, दो सोलह, दो अट्ठारह, दो बीस और दो बाईस। अब हमारे पास सिर्फ बाईस फंदे बचे हैं, पिछली बार हमारे पास चौबीस फंदे थे। तो चलिए ये वाली सिलाई उल्टी उल्टी बुनती हूँ, फिर अगली सिलाई मैं आपको बता दूंगी कैसे बुनना। अब देखिए हमारे पास यहाँ पे बाईस फंदा है, तो बाईस का आधा हो गया ग्यारह, मीन्स हमें यहाँ पे नौ फंदे अपने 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 उल्टे उल्टे बुनने हैं। फिर हम दसवां ग्यारहवां एक साथ, बारहवां तेरहवां तेरहवां एक साथ और बचे हुए नौ फंदों को उल्टा उल्टा बुनेंगे। बुन के दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, ये एक फंदा उल्टा, दो, ये हमारा तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सात, आठ, नौ। नौ फंदा उल्टा बुनने के बाद दसवां और ग्यारहवां फंदा हमने एक साथ बुन दिया, बारहवां और तेरहवां फंदा हमने एक साथ बुन दिया। फिर यहाँ पे हमारे पास एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। नौ फंदे बच गए हैं। अब हम इन्हें उल्टी साइड अपना उल्टा उल्टा बुनेंगे। चलिए बुनती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने अपना सीधी साइड उल्टा उल्टा बुन दिया। अब हम अपनी उल्टी साइड आ गए हैं। अब हमें ग्रीन कलर की ज़रूरत नहीं है, हम इसे कट कर देते हैं। यहाँ पे हमारे पास आप देखेंगे तो दो, दो चार, दो छः, दो आठ, दो दस, दो बारह, दो चौदह, दो सोलह, दो अट्ठारह और दो बीस, बीस फंदे बचे हुए हैं। मतलब बीस का आधा हमारा हो जाएगा दस। मीन्स हमें यहाँ पे आठ फंदे बुनने हैं। नौ आठ दसवां एक साथ बुनेंगे, फिर ग्यारह बारह एक साथ बुनेंगे और फिर आठ फंदे बचेंगे तो उसे बुन देना है। और ग्रीन वाले को इस तरह से दबाते जाना है। देखिए हमने यहाँ पे दो फंदा उल्टा उल्टा बुना है। ये ग्रीन वाले को इसी में हम ऐसे करके दबाते चले जाएंगे। तीन फंदा हमने उल्टा उल्टा बुन दिया, फिर इसे दबाइए, ये हमने चौथा फंदा उल्टा बुन दिया, फिर हम इसे दबा देंगे इसी में। ये देखें हमने पांचवा फंदा उल्टा बुना, छठा, सात, आठ। हम दो फंदे को एक साथ बुनेंगे, फिर दो फंदे एक साथ बुन दिए और फिर इधर हमारे पास आठ फंदे बचे हैं। देखें ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। अब इन बचे हुए सभी फंदों को हमें एक ही बार घटा देना है। कैसे घटाएंगे, देखिए दो फंदा हमने एक साथ बुन दिया, अपने इस फंदे को भी इसी सिलाई में लेंगे, इसके साथ एक और फंदा लेंगे और बुन देंगे। फिर वही चीज़ करनी है। ये देखें ये इस तरह से इस फंदे को भी इसी सिलाई में लीजिए, इसके साथ एक और फंदा लीजिए और बुन दीजिए। ऐसे करके हमें अपने यहाँ पे सभी फंदों को घटा देना है। इतना इजी है इसे बनाना, अगर आप बिगनर भी हैं तो भी आपको इसे बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आपकी बहुत ही खूबसूरत सी जो ड्रेस है वो बन के रेडी हो जाएगी। आप भी इसे आसानी से बनाइए और अपने कान्हा को पहनाइए। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। एक एक वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है और मैं आपको सभी साइज में समझाती हूँ, तो टाइम भी बहुत लग जाता है। तो प्लीज़ अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें। व्यूज़ आ जाते हैं वीडियोस पे बट लाइक नहीं आते हैं। अगर आपको पसंद आए तो लाइक भी किया करा किया करिए आप लोग। ये देखिए हो गया। अब लास्ट में एक फंदा बचा है तो इससे हम नॉट बनाएंगे। ये इस तरह से हमने नॉट बना दी, यहाँ पे कट करके खींच दीजिए। ये हमारा पीस जो है वो रेडी हो गया है। अब हमें क्या करना है, इसे सिल देना है। कैसे सिलेंगे, मैंने देखिए ऑरेंज कलर का ऊन डाल दिया है, यहाँ से हम इसे सिलना शुरू करेंगे। ये देखिए ये इस तरह से आपस में इकट्ठा हो जाएगा तो सेंटर से ही सिलना शुरू कर देंगे। ये देखिए ये इस तरह से दोनों को पकड़ के और आपस में सिल देना है। आपको भी सेम कलर का ऊन डालना होगा। ये देखिए ये नीचे से आप पहले से बराबर कर लीजिए, ये ना हो कि आपने ऊपर से ऊंचा नीचा इसे सिल दिया तो फिर हो गया, ये आपका डिज़ाइन नहीं सही आएगा। ये देखिए ये इस तरह से करके हमें सिलना है। बहुत खूबसूरत सी ये ड्रेस हमारी बन के रेडी होती है और एकदम आसान तरीके से आप इसे बना सकते हैं।
ये हमने यहाँ पे सिलने के बाद लास्ट में नॉट लगा दी। और नॉट लगाने के बाद भी हमें क्या करना है, ये देखिए ये इस तरह से ये जो हमारा ऊन है यहाँ पे, ये देखिए ये जो ऊन आ रहा है इसे हम यहाँ इस तरह से पकड़ेंगे और सिल देंगे। ये ऊन सिलना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो अगर आप बहुत पास से कट करके छोड़ देंगे तो फिर ये प्रॉब्लम करता है। तो यहाँ पे हम लगे हाथ इसे टक कर देंगे। ये देखें ये इस तरह से हमने अटैच कर दिया। और एक बार नहीं, कम से कम दो से तीन बार हम यहाँ पे सिलाई लगा के नॉट लगाएंगे, जिससे ये ऊन हमारा जो है वो खुल के निकले नहीं। छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान देने से ही आप बहुत अच्छी ड्रेस और वो भी फिनिशिंग के साथ बना सकते हैं। ये ड्रेसेस आप बना के सौ पीस में रखने वाले तो हैं नहीं, कान्हा को पहनानी है, तो इन छोटी छोटी बातों का हमें ध्यान देना ही पड़ेगा। अब देखिए यहाँ से ये जो है सुई वाला ऊन मैंने कट कर दिया, जो एक्स्ट्रा था वो कट कर दिया। कुछ इस तरह का हमें पीस यहाँ पे देखिए मिल गया है। ऐसे हमें कई सारे पीस बनाने हैं, चलिए बना लेती हूँ, फिर मैं आगे आपको बताऊंगी कि क्या करना है। ये देखिए हमारा यहाँ पे ये पीस जो है बन गया है। मैंने यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ, टोटल आठ पीस बनाया है। पाँच नंबर के कान्हा की ड्रेस बना रही हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पे आठ पीस बनाया है। सभी साइज में आपको सेम मेजरमेंट के साथ बनाना है, बस हमारे पीसेस जो है वो चेंज रहेंगे। तो आप measurement chart देखें, जीरो साइज में आप चार पीस बनाएंगे, एक नंबर में भी चार पीस, जीरो और एक नंबर में चार चार पीस इस तरह का हमारा रहेगा। दो नंबर में पाँच पीस, तीन नंबर में छः पीस, चार नंबर में सात पीस, पाँच नंबर में आठ पीस। जैसा कि हमने इसे पाँच नंबर के लिए बनाया तो मैंने यहाँ आठ पीस बनाए हैं। छः नंबर में नौ पीस, सात नंबर में दस पीस, आठ नंबर में बारह पीस, नौ नंबर में चौदह पीस और दस नंबर के लिए बना रहे हैं तो इस तरह का आपको सोलह पीस बनाना होगा। अब इसके बाद हमें क्या करना है, इसकी घेर बनानी है ऊपर वाली, तो वो भी मैंने बुन के रखी है, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखें यहाँ पे ये सिंपल सीधी सी पट्टी हमने बुनी हुई है। यहाँ हमने एक सौ चार फंदा डाल के और टोटल चौबीस सलाइयाँ इसे उल्टा उल्टा बुना है। ना ही फंदे घटे हैं ना बढ़े हैं। हमने एक सौ चार फंदा अपना इसे ऐसे ही देखें, ये नॉट वाली जो फंदे आते हैं हमारी गांठ वाले फंदे हम इसे बोलते हैं, वही फंदे डाल के और टोटल चौबीस सलाइयाँ बुन दी है, एक सौ चार फंदे डाल के। तो मैं आपको सभी साइज में बताती हूँ कि कितने फंदे डाल के आप कितनी सलाइयाँ बुनेंगे, फिर हम इसे सिलेंगे और डोरी डालेंगे। तो देखिए जीरो साइज में आप बावन फंदे डालेंगे, एक नंबर में भी आपको बावन फंदे डालने हैं, दो नंबर में हम पैंसठ फंदे डालेंगे, तीन नंबर में अठहत्तर फंदे डालेंगे, चार नंबर में इक्यानवे फंदे डालेंगे, पाँच नंबर में एक सौ चार फंदे डालेंगे, चार नंबर में एक सौ सत्रह फंदे डालेंगे, सात नंबर सॉरी छः नंबर में एक सौ सत्रह फंदे डालेंगे, सात नंबर में हम एक सौ तीस फंदे डालेंगे, आठ नंबर में एक सौ छप्पन फंदे डालेंगे, नौ नंबर में एक सौ बयासी फंदे डालेंगे, दस नंबर में दो सौ आठ फंदे डालेंगे। जब ऐसे मेजरमेंट बताती हूँ तो मैं दिमाग में आगे चलता रहता है कि अभी इसमें आगे क्या ऐड कर सकती हूँ जिससे ये और ईजी हो जाए और आसानी से समझ में आए। तो कभी-कभी बोलते वक्त थोड़ा सा गलत हो जाता है, बट कभी भी चार्ट के ऊपर गलत नहीं लिखा रहता है। आप लोग चार्ट भी ध्यान से देखा करें और जब भी measurement chart का स्क्रीनशॉट लीजिए तो वीडियो की क्वालिटी को थोड़ा सा हाई कर लिया करें, जिससे आपको सारी चीज़ें एकदम डिटेल में समझ में आए और दिखे। तो ये तो मैंने आपको बता दिया कि कितने फंदे डालने हैं। अब देख लेते हैं हमें इसे कितनी सलाइयाँ बुननी है। तो जीरो साइज में हम बारह सिलाई बुनेंगे, एक नंबर में सोलह, दो नंबर में अट्ठारह, तीन नंबर में बीस, चार नंबर में बाईस, पाँच नंबर में चौबीस, जैसा कि हमने यहाँ पे बुना हुआ है, छः नंबर में अट्ठाईस, सात नंबर में बत्तीस, आठ नंबर में अड़तीस, नौ नंबर में चौवालीस और दस नंबर में हम पचास सिलाइयाँ बुनेंगे तो हमें इस तरह का पीस मिल जाएगा। जब हमें ऐसा पीस मिल जाएगा तो हमें क्या करना है, देखें यहाँ पे ऊन को कट करके मैंने सुई में डाल दिया है। सुई में इसलिए डाला है जिससे हम यहाँ पे इसे सिल सकें। ये देखिए यहाँ पे हमें ऐसे करके सिल लेना है। यहाँ पे हम नॉट दे दे रहे हैं क्योंकि हम इसी में डायरेक्ट अपनी डोरी डाल देंगे, जिससे इजी हो जाता है पहनाना। ये बीच में मैंने उंगली देखिए डाली हुई थी, इसे पूरा नहीं होने दिया। अब यहीं इसके बीच से ऊन को डाल के और निकाल देंगे तो हमारी नॉट आ जाएगी। अब उल्टी साइड आना है हमें, हम एक बार और नॉट लगाएंगे जिससे ये अच्छे से पक्का हो जाए। सुई को मैं उल्टे साइड से इसलिए करती हूँ क्योंकि ये मेरी स्वेटर सिलने वाली सुई नहीं है और उल्टी साइड से सिलने पे हमारा ऊन जो है वो फंसता नहीं है कहीं भी। ये हमने एक नॉट और दे दी। अब हमें क्या करना है, अपने ऊन को यहीं नहीं कट करना है, यहाँ से हम देखें थोड़ा सा नीचे ले जाएंगे जिससे हमारी फिनिशिंग बनी रहे। ये देखें ये इस तरह से नीचे लेके आना है और खींच के अब हम यहाँ से पास से इसे कट कर देंगे। देखिए तो धागा भी नहीं दिखेगा और हम पास से इसे कट भी कर पाएंगे। ये इस तरह से हमारा हो गया। अब इन सभी फंदों को हम अपने इसी धागे में उतार लेंगे डोरी के लिए, तो इसे हम डबल कर लेते हैं। ये देखिए मैं यहाँ पे कोई भी चेन नहीं बना रही डोरी के लिए। काफ़ी लोग कमेंट कर रहे थे कि दीदी आप सभी वीडियो में चेन बना के बता देती हैं, प्लीज़ आप सिर्फ ऊन भी डाल के दिखाइए कि उससे तो कोई दिक्कत नहीं होती। तो देखिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं बोलती हूँ कि जो चेन नहीं बना पाए वो ऊन भी डाल सकता है डायरेक्ट। तो हमने ऊन को देखिए डबल कर लिया। अब यहाँ पे हम फंदे को एक एक करके उतार लेंगे इसमें। ये देखें ये इस तरह से, ये ऐसे करके सभी फंदों को इसी ऊन में हमें उतार लेना है। ये ऐसे करके खींच देना है, बस डोरी आ गई। इधर से नॉट लगा दीजिए और पूरा जब हम उतार लें तो उधर से भी नॉट लगा लें। चलिए करती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमारी डोरी यहाँ पे हो गई है। अब हमें क्या करना है, मैंने फिर से ऊन डाल दिया इसमें और ये हम अपना एक पीस लेंगे, हमें इसे सिलना शुरू करना है। सिंपल, यहाँ पे देखिए ये इस तरह से रखेंगे, बहुत ज़्यादा अंदर डाल के नहीं, इतना कि हाँ आप इसे इजीली सिल पाएँ। और ग्रीन कलर का ऊन डाल दिया हमने, ये देखिए ये इस तरह से हम इसे सिल देंगे। अगर आप बिगनर भी हैं तो भी आपको इसे बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और अगर आप डायरेक्ट अपने इस पीस के ऊपर फंदा उठा के बनाना चाहते हैं तो एक एक पीस में आपको तेरह तेरह फंदा उठाना है।
ये देखें, ये इस तरह से हो गया। बहुत से लोग क्या क्या करेंगे, यहाँ देखें, अगर आप चाहें तो इस पर डायरेक्ट फंदा उठा के बना सकते हैं। इसमें तेरह फंदा उठा लीजिए, फिर लगे हाथ उसी सिलाई को लिए साथ में, और इसमें भी तेरह फंदा उठाइए, इस तरह से भी आप इसे बुन सकते हैं, तो आपको सिलना नहीं पड़ेगा। मैंने आसान तरीका आपको बताया है। ये देखिए, एक पीस हमने सिल दिया, सेम ऐसे ही इसके जस्ट बगल में दूसरा पीस रखेंगे, सिलेंगे, ऐसे करके हम अपना सारा पीस इस पर सिल देंगे। चलिए सिल लेती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए हमारी घेर यहाँ पे रेडी हो गई है, ये पूरा मैंने सिल दिया है। किसी को भी एक दूसरे के ऊपर चढ़ाना नहीं है, नॉर्मल रख के सिलते चले जाए। मैंने उसी हिसाब से ही आपको फंदे बताए हैं कि आपके कम अधिक नहीं होंगे। तो चलें अब हम इसकी चोली और कैप भी देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे चोली के लिए मैंने क्या किया है, सेम तरह से अपने नॉट वाले फंदे डाले हैं। ये देखिए मोटी गांठ वाले ही फंदे मैंने डाले हैं और यहाँ पे मैंने चालीस फंदे डाल के और टोटल इसे अट्ठारह सिलाइयाँ बुनी हैं। ये देखिए, ये लिखे हैं फंदे और ये लिखी हैं सिलाइयाँ। यहाँ पे चलिए मैं आपको बताती हूँ सभी साइज में एकदम नॉर्मल उल्टा उल्टा ही बुनना था। देखिए जीरो साइज में आप अट्ठारह फंदे डालेंगे, एक नंबर में बाईस, दो नंबर में छब्बीस, तीन नंबर में बत्तीस, चार नंबर में छत्तीस, पाँच नंबर में चालीस, छः नंबर में छियालीस, सात नंबर में बावन, आठ नंबर में अट्ठावन, नौ नंबर में छाछठ और दस नंबर में हम चौहत्तर फंदे डालेंगे। कितनी सिलाइयाँ बुननी है? जीरो साइज में आठ सिलाई बुनेंगे, एक नंबर में दस, दो नंबर में बारह, तीन नंबर में चौदह, चार नंबर में सोलह, पाँच नंबर में अट्ठारह, छः नंबर में बीस, सात नंबर में बाईस, आठ नंबर में छब्बीस, नौ नंबर में तीस और दस नंबर में हमें छत्तीस सिलाइयाँ बुननी है। उसके बाद हम इसे घटा देंगे तो ये हमें इस तरह का पीस मिल जाएगा। अब कैप के लिए भी हमें ऐसा ही पीस बनाना है, तो मैंने बुन के रखा हुआ है। यहाँ पे मैंने देखिए पाँच नंबर के लिए चौबीस फंदे डाल के और बारह सिलाइयाँ बुनी हैं। यहाँ पे चौबीस फंदे डाल के बारह सिलाइयाँ बुन दी है उल्टा उल्टा। सेम वैसे ही नॉट वाले फंदे यहाँ पे भी मैंने डाले हुए हैं। अब देखिए जीरो साइज में आपको दस फंदे डालने हैं, एक नंबर में बारह, दो नंबर में पंद्रह, तीन नंबर में अट्ठारह, चार नंबर में इक्कीस, पाँच नंबर में बाईस, सॉरी पाँच नंबर में चौबीस, छः नंबर में अट्ठाईस, सात नंबर में बत्तीस, आठ नंबर में अड़तीस, नौ नंबर में चौवालीस और दस नंबर में पचास फंदे डालेंगे। कितनी सिलाइयाँ बुनेंगे? तो जीरो साइज में छः सिलाई, एक और दो नंबर में आठ आठ, तीन नंबर में दस, चार और पाँच नंबर में बारह बारह सिलाई, छः नंबर में चौदह, सात नंबर में अट्ठारह, आठ नंबर में बाईस, नौ नंबर में अट्ठाईस और दस नंबर में चौंतीस सिलाइयाँ हम बुन के घटा देंगे। तो हमें इस तरह का पीस मिल जाएगा। अब सबसे पहले हमें अपनी कैप ही सिलनी है। अब देखिए इसे हम कैसे सिलेंगे। मैंने यहाँ पे ऑरेंज कलर का ऊन डाल दिया। पहले हम कैप सिलेंगे। कैप को हमें इस तरह से मोड़ देना है। ये देखिए हमने मोड़ दिया। बस हल्का सा एक दूसरे के ऊपर चढ़ाएंगे और चढ़ाने के बाद इसे हम सिलना शुरू कर देंगे। ये मैंने सुई में ऊन डाल दिया है सेम कलर का। ये देखिए ये इस तरह से सिल देना है। अगर आप बिगिनर भी हैं तो भी आप इसे बना लेंगे। सिंपल सीधी सी पट्टी की हेल्प से हमें इसे बुनना है। इसे बुनने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है। आप ज़रूर ट्राई करें अपने कान्हा के लिए। बहुत डिटेल में मैं आपको समझाती हूँ, काफ़ी टाइम लगता है measurement chart बनाने में, बट मैं हर वीडियो में आपके साथ शेयर करती हूँ। ये देखें ये इस तरह से हो गया। यहाँ पे हमारी सिलाई हो गई है।
एक बार हम यहाँ से नीचे भी आ जाएंगे, अपनी सिलाई को रिपीट कर लेंगे जिससे ये हमारा मजबूत रहे। ये देखिए, ये आप इसे बना के कितने भी दिन पहनाइए कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपका। ये कम से कम कई सारी ठंडियों में चलेगा अगर आपका ऊन अच्छा है। जैसे कई सारे ऊन तो आजकल ऐसे आ रहे हैं कि धुल के लोग डालते हैं धूप में सूखने के लिए तो ऊन कलर छोड़ देता है। तो आप थोड़ी सी अच्छी क्वालिटी का ऊन लें जिससे आपको इस तरह की प्रॉब्लम्स ना हो, क्योंकि काफ़ी टाइम लगता है एक ड्रेस बनाने में। अगर आप बना रहे हैं तो फिर आपके यूज़ में आए। ये देखिए, ये हमारी कैप रेडी है। अब हम अपनी चोली लेंगे। ये देखिए सीधी साइड है, तो सीधी साइड में एकदम सेंटर में इस तरह से रखना है और यहाँ से लेके यहाँ तक हमें इसे सिल देना है, यहाँ से लेके यहाँ तक। चलिए सिलती हूँ, फिर आगे बताऊँगी कि क्या करना है। ये देखिए यहाँ पे हमारी चोली भी रेडी हुई, इसे मैंने सिल दिया। नहीं कुछ खींचना है, कुछ नहीं करना है, नॉर्मल रखिए और सिल दीजिए। ये देखिए ये इस तरह से हो गया। यहाँ पे मैंने डोरी डाल दी है, वही ऊन डाल दिया जैसे हमने अपना घेर में डाला था। अब चलिए मैं आपको पहना के दिखाती हूँ। तो ये देखिए गाइस, मैंने यहाँ पे जो ड्रेस है पाँच नंबर के कान्हा को पहनाई है, बट ये सेम ड्रेस जो है वो चार नंबर और छः नंबर को भी आ जा रही है, तो आप इसे चार, पाँच और छः नंबर को पहना पाएंगे। बाकी measurement chart मैंने आपके साथ शेयर ही किया है और इसे पहना के मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही दिखा दिया है। अगर आपने स्टार्टिंग में वीडियो स्किप कर दी है तो जाके चेक कर लीजिएगा। I hope video आपको पसंद आई होगी। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। अब मैं आपको मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।